नमस्कार क्या आप भी अपने रंग रूप को लेकर हिंग बावना मैसुश करते हो क्या आप भी अपने आपको ये दोस्त देते हो कि भगवान मुझे ऐसा रूप क्यों दिया है भगवान मुझे ऐसा रंग क्यों दिया है कि लोग मुझे बार बार मेरी मजाव उडाते क्या आप भी अपने मापाप को दोस्त देते हो इसके लिए क्या आप भी मन ये मन इसके लिए कुंटित रेते हो अगर आप ये सब करते हो ना तो आपको एक चीज़ ये देखनी चाहिए आप इससे कैसे निकले अगर आपके मन में रंग रूप के लिएकर अगर आपके हीन बाउना हो गई है ना तो आप इससे कैसे निकले आप ये करें सब से पहले तो आप अपने आपको स्विकारें आप स्विकारें कि में हूँ जो बेस्ट हूँ आपको जो बगवान ने रंग रूप दिया है आप उसको बदन नहीं सकते हो वो रहेगा लेकिन आपको अपने अंदर से confidence develop करना होगा कि जो है जो मैं यह हूँ और इसी में ही मुझे better करना है best करना और better than best करना कुछ ऐसा करके दिखना है कुछ ऐसी ability अपने अंदर develop करनी है कि लोग आपकी वो ability देखे ना कि आपका रूप रंग देखे और जब वो ability आपके अंदर create हो जाएगी आपके अंदर develop हो जाएगी ना तब आपकी ability उपर उठ जाएगी आपका रंग रूप नीचे रह जाएगा आपके लोग आपके ability की तारीख करेंगे आपके रंग रूप को बूल जाएगे इसलिए अपने अंदर कुछ ऐसी ability develop करें और अपने अंदर कुछ confidence बेदा करें कि लोग आपकी कमजूरी को बूल जाएगे और आपकी ताकत को याद रखें एक बात ध्यान रखना आप इस दुन्या में ऐसे रंग रूप वाले आप अकले नहीं हैं हज्जारों लोग आपकी तरह हैं लेकिन फिर भी वो उपर उठे और उन्हें इतिहास लिगा आपने दनुष का नाम तो सुना होगा साउत के सुपरिष्टार रजनी कांद के दामात उनकी मूवी देखे होगी और उनके ओरिजिनल फोटू आपने देखे होंगे क्या सक्ल है उनकी पता है जब वो शुरुआत में फिल्मों में आये थे ना तब उनकी बहुत ही बेज जिती हुई इतनी बेज जिती हुई के कभी-कभी तो वो गुट-गुट कर रोते भी थे उन्हेंनों इंटर्यू में बताया था लोग उनको ओट्रो ड्राइवर क्या के गुलाते थे यह किसी फिल्म का हुर ही रो हो सकता है नो नेवर यह तो ओट्राइवर हो सकता है लेकिन फिल्म भी दनुस ने हार न मानी इंटर्यू में एक वाक्या बताते हैं काधाल कॉंडर्ण नाम की फिल्म की शुटिंग चल रही थी जब लोग उनका मजा कुडाते थे ना तो वह बिल्कुल साइलेंट रहते थे और इस फिल्म की जब शुटिंग चल रही थे लोगों ने पुचा कि इसका हीरो पून है तो धनुस ने अपनी जगए दूसरे को हीरो बता दिया कि मैं नहीं यह इस फिल्म का हीरो जब वहां के लोगों सच्छा ही पता चली कि धनुस इस फिल्म का हीरो है तो वह धनुस के उपर खूम होसे और खूम हसे उड़ाई दनुस को इतनी लज्जा हुई वो कमरे में गए और फूट फूट के रोए लेकिन वहां उन्होंने अपने कमजोरी को ताकत बनाया और फिर कहा कि आज इस रंग रूप की वज़े से लोग मेरे उपर हस रहे हैं लेकिन मैं कुछ ऐसा करके दिखाऊंगा ना यही लोग मेरे दिवाने वज़े और आज दनुस साउथ इंडिस्टी के सूपर हीरो माने जाते हैं आज लोग उनके रंग रूप को नहीं देखते हैं आज लोग उनकी एक्टिंग का लोहों मानते हैं तो यह देखिया आप भी अगर यह सोचते हो तो आपके अंदर भी कुछ और कुछ आ उनकी भी सक्ल सुरुत का खूब मजाग हुआ लेकि उन्होंने कभी कोई रेस्पूंस ने दिया और वो जीवन में आगे बढ़ते रहे आगे बढ़ते रहे हैं और रिजल्ट आपने देगा भारत के राष्टपती तक पहुचे हो इसलिए आपके उपर अगर कोई लोग रमजोरी है ना यह डाउन हो जाएगी और आपकी अबिलिटी उपर बढ़ जाए बोलीवूट इंडिस्ट्री को हीरो नवस जुदिन सिद्ध की जानते होंगे आप जब यह सुरुवात्म फिल्मों में आये थे ना तो हज्जारों बार इनको रिजेक्शन मिला कि सक्र सु कहानी देखिए आज बोलीवूट में वह अच्छी पोजिशन पर पहुंचे है और किस बदलत अपने रंग रूप के बदलत नो नेवा अपनी एक्टिंग के बदलत अपनी एबिलिटी के बदलत तो यही चीज आपको डवलप करनी होगी बस अगर यह आपने डवलप कर ल अगर मन में अगर इसे हीन पामना है तो निकाल दे उसको खूब मेहनत करें और जो आपकी मन में उमंग है उस्सा है करने का वो करें और लोगों को करके दिखाएं आप